सो What's Up Guys, कैसे हो आप लोग? गाइस सब अच्छे होंगे। तो गाइस आज की वीडियो में सीएस रैंक पुशिंग के कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आप कम से कम टाइम में हीरोइक नहीं तो ग्रैंड मास्टर पे जा पाओगे और आप सीएस मैच रैंक के हर एक मैच जीत पाओगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, क्योंकि आप लोगों ने इस वीडियो के लिए बहुत ज्यादा कमेंट्स किया था कि भाई सीएस रैंक पुशिंग के ऊपर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स लाओ, तो फाइनली आ चुका है। क्योंकि आज की वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूँ जिससे आप हर एक मैच जीत पाओगे। जैसे कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हो मैं कितना मैच लगातार जीता हूँ, इसे आप हर एक मैच जीत पाओगे और आप कम से कम टाइम में हीरोइक नहीं तो ग्रैंड मास्टर पे जा पाओगे। तो चलो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो जल्द से सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल के ऊपर सेट कर देना। और उसके साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो जल्द से वीडियो को लाइक कर देना। मुझे पता आप लोग ने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्द से लाइक कर देना। तो चलो गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं छोटे से के बाद। तो गाइस सबसे पहली चीज, अगर आपको सीएस रैंक में ग्रैंड मास्टर के लिए पुशिंग करना है तो आपके पास परफेक्ट स्क्वाड होना चाहिए। परफेक्ट स्क्वाड मतलब आपके स्क्वाड का कोई भी एक बंदा अगर दो बंदे को मार लेता है, मतलब समझ जाना आपके पास परफेक्ट स्क्वाड है, मीन्स अच्छी स्क्वाड है। आपके पास परफेक्ट स्क्वाड होनी चाहिए जब आप ग्रैंड मास्टर के लिए पुश करते हो। बट आप हीरोइक ही जाना चाहते हो तो आप रैंडम बंदे लोग के साथ भी एकदम इजिली जा सकते हो, क्योंकि आपको हीरोइक तक कुछ खास बंदे नहीं मिलने वाले, आप एकदम इजिली हीरोइक तक पुश कर सकते हो। बट अगर आपको हीरोइक के बाद अगर आपको ग्रैंड मास्टर के लिए पुश करना है तो आपके पास परफेक्ट स्क्वाड होना ही चाहिए। आपके पास ऐसे तीन बंदे होने चाहिए जिनका फायर पावर अच्छा होना चाहिए, जिनका एक्यूरेसी अच्छा होना चाहिए और उनका जो एक्सपीरियंस है वो भी अच्छा होना चाहिए, जिससे आप एकदम इजीली ग्रैंड मास्टर के लिए पुश कर पाओ कम से कम टाइम में। क्योंकि अगर आपको ग्रैंड मास्टर पे जाना है तो आपको हीरो के बाद बहुत सारे अच्छे बंदे देखने को मिलेंगे जिनका फायर पावर अच्छा होगा, जिनका एक्यूरेसी अच्छा होगा, वो आपको एकदम इजीली मार सकता है। इसलिए आपके पास परफेक्ट स्क्वाड होना चाहिए। और आप दो कैरेक्टर इस्तेमाल कर सकते हो अगर आप सीएस रैंक खेलना पसंद करते हो तो, वो है वुंगकोंग और क्रोनो। ये दो कैरेक्टर बहुत ज्यादा बेस्ट है सीएस रैंक के लिए और इसके अंदर आपको हैकर आइस लगा के रखना है, नहीं तो अगर आपके पास क्लू कैरेक्टर है तो क्लू कैरेक्टर का एबिलिटी भी लगा सकते हो, वो भी बहुत ज्यादा बेस्ट है। और हैकर आइस का क्या प्रॉफिट है मैं आपको बैकग्राउंड में दिखा रहा हूँ। जैसे कि आप बैकग्राउंड में देख सकते हो मेरे टीममेट्स ने डैमेज दिया और उसके सर के ऊपर एक एरो जैसे बन के आ रहा है और मुझे पता है वो दीवार की इस साइड आने वाला है, तो मैं पहले से ही स्कोप ओपन करके रखा हूँ एडब्ल्यूएम का, और वो जैसे ही आया मैंने उसको एकदम ईजिली मार दिया। वो भी हैकर आइस की वजह से। मुझे पता था कि वो बाहर आने वाला है और मुझे उसका लोकेशन भी पता चल रहा था। तो हैकर आइस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपकी टीम में किसी एक बंदे के पास होना ही चाहिए, जिससे आपके टीममेट्स में से कोई भी डैमेज देगा सामने वाले बंदे को तो उसका लोकेशन आपको पूरी स्क्वाड को दिखाएगा थोड़ी देर तक। तो आप हैकर आइस का एबिलिटी रख सकते हो। अगर आपके पास क्लू है तो क्लू का भी एबिलिटी रख सकते हो, वो भी बेस्ट है। उसी के साथ आपको पेट में ये वाला पेट इस्तेमाल करना है। इसका जो एबिलिटी है वो है हेल्पिंग हैंड, जिससे आप जो ग्रेनेड हो बहुत ज्यादा दूर तक मार पाओगे और ये आपको बहुत ज्यादा काम आएगा सीएस रैंक में। और आपके स्क्वाड में कोई एक ऐसा बंदा होना चाहिए जिसको ग्रेनेड अच्छे से इस्तेमाल करने आना चाहिए और उसके पास ये पेट होना चाहिए, जिससे आप पहला किल जो है ग्रेनेड से ही निकाल पाओगे। अभी बात करते हैं कुछ स्ट्रैटेजी के बारे में जो कि आपको बहुत ज्यादा काम आएगा, उससे आप बहुत सारे मैच जो है एकदम इजीली जीत पाओगे। तो गाइस पहली स्ट्रैटेजी की बात करते हैं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये टूर्नामेंट में भी बहुत बार इस्तेमाल होता है। इस स्ट्रैटेजी में होता क्या है, जो आपके स्क्वाड का सबसे ज्यादा बेस्ट बंदा है, मतलब जिसका फायर पावर अच्छा है, जिसका एक्यूरेसी अच्छा है, जो बंदा एकदम इजीली दो बंदे को मार सकता है, वो बंदा फ्लैंक मारेगा, मीन्स पीछे से घूम के जाएगा और बाकी के जो तीनों बंदे उनको डिस्ट्रैक्ट करना है सामने वाले स्क्वाड को, जिससे जो फ्लैंक मारने वाला बंदा है वो पीछे से छुपके से जाए और वो जैसे स्क्वाड के पीछे चला जाता है तो उस बंदे को डायरेक्ट फायरिंग नहीं कर देना है, सही टाइम का वेट करना है। जैसे उसको सही टाइम मिलेगा तो सामने वाले स्क्वाड का एक बंदे को मार देगा। फिर जो तीन बंदे थे जो डिस्ट्रैक्ट करके रखे थे सामने वाले स्क्वाड को, उनको धीरे धीरे रश मारना और जो फ्लैंक मारने वाला बंदा था उसको होल्ड करके रखना है। एनिमीज के जो तीन बंदे जो बाकी है उनको होल्ड करके रखना है। फिर जो सामने वाले तीनों बंदे वो एनिमीज के बहुत ज्यादा पास पहुंच जाते हैं। फिर आप चारों मिलकर सामने वाले स्क्वाड के ऊपर रश मार सकते हो और तीनों बंदे को एकदम इजिली खत्म कर सकते हो। और गाइस ये जो स्ट्रेटेजी आपको एक ही बार इस्तेमाल करना है, मीन्स एक मैच खेलते हो सीएस रैंक का, उसमें एक ही बार इस्तेमाल करो, नहीं तो दो बार इस्तेमाल करो ज्यादा से ज्यादा। उससे ज्यादा करते हो तो सामने वाले स्क्वाड को पता चल जाएगा और वो रेडी हो जाएगा और फ्लैंक करने वाले बंदे को एकदम इजीली मार देगा। फिर आपकी जो स्क्वाड है वो प्रॉब्लम में चली जाएगी। इसलिए ये स्ट्रेटेजी को आपको एक ही बार ट्राई करना है एक मैच में, ज्यादा से ज्यादा दो बार करो, उससे ज्यादा मत करना, नहीं तो आपको प्रॉब्लम होगा। अभी बात करते हैं दूसरी स्ट्रेटेजी की जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें करना कुछ नहीं है, जो आपके तीन बंदे उसको सामने से जाना है और एक जो बंदा है वो पीछे से कवर देगा, और जो बंदा पीछे से कवर दे रहा है उसका लॉन्ग रेंज फाइट अच्छा होना चाहिए, मीन्स वो बंदा अच्छे से कवर दे सके, वैसा बंदे को आपको पीछे रखना है। और ये आपको कब काम आएगा, अपने सामने वाले स्क्वाड के दो या तीन बंदे को नॉक कर दिया है, फिर आप तीन बंदे मिलकर रश कर सकते हो और जो पीछे का बंदा है वो कवर देगा आपको। और कवर देने का प्रॉफिट क्या है, जब आप तीनों बंदे रश करने जाओगे तो सामने वाले स्क्वाड के बंदे जो है बाहर निकल के आपको मारने की कोशिश करेगा। फिर जो कवर देने वाला बंदा है वो डैमेज देगा उस बंदे को जो बाहर निकल के आपको मारने की कोशिश करेगा, वो बंदा डैमेज देगा। फिर जो बाहर निकल के आपको मारने की कोशिश करने वाला बंदा रहेगा वो बाहर नहीं निकलेगा और फिर आप रश करके एकदम इजिली मार सकते हो पूरी स्क्वाड को। और ये आपको बहुत ज्यादा काम आएगा अगर आप किसी स्क्वाड के ऊपर रश करने जाते हो। और ये स्ट्रेटेजी जो है आप हर जगह पे इस्तेमाल कर सकते हो, बस जो सिचुएशन है वो आपके हिसाब से होना चाहिए। तो गाइस ये थी कुछ स्ट्रेटेजी जो कि मैंने आपको बताया। आप चाहो तो खुद का भी स्ट्रेटेजी बना सकते हो अपने स्क्वाड के साथ डिस्कशन करके। आपके पास जितना ज्यादा स्ट्रेटेजी रहेगा उतना ज्यादा जीतने का चांस रहेगा, इसलिए आप अपने स्क्वाड के साथ बैठ के कुछ स्ट्रेटेजी बनाओ। अभी बात करते हैं कुछ ऐसे बात की जिसको आपको हमेशा ध्यान में रखना है। पहली बात तो ये कि आपका जो माइक है वो हमेशा ऑन होना चाहिए, जिससे आप अपने स्क्वाड के साथ अच्छे से कोऑर्डिनेट कर पाओ। और आप जितने अच्छे से स्क्वाड के साथ कोऑर्डिनेट कर पाओगे उतना ही इजीली कोऑर्डिनेशन के साथ आप किसी स्क्वाड को मार सकते हो। अभी बात करते हैं दूसरी बात की जो कि आपको ध्यान में रखना है, वो है आपको फर्स्ट राउंड जीतना है। अगर आप फर्स्ट राउंड जीत जाते हो तो आपके पास बहुत सारे एडवांटेज रहेंगे, जिसकी वजह से आप सेकंड राउंड भी बहुत ज़्यादा इजीली जीत सकते हो। तो आपको हमेशा ट्राई करना है सीएस रैंक के कौन सा भी मैच में आपको फर्स्ट राउंड जीतना है। फर्स्ट राउंड जीत जाते हो तो आपके पास अच्छा गन हो जाता है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा चांस रहता है कि सेकंड राउंड भी आप एकदम इजीली जीत सकते हो। अभी बात करें तीसरी बात की जो कि आपको ध्यान रखना है, मेक श्योर आपकी स्क्वाड में कोई लीडर होना चाहिए और वो जो लीडर उसका बात आपको सुनना है, जिससे आप कोई भी प्लान को एकदम इजीली एग्जीक्यूट कर पाओगे और आपकी जो टीम है वो डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं होगी। तो चलो गाइस आज के लिए इतना यही कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स थे, कुछ ऐसे स्ट्रेटेजी थे और कुछ ऐसे बात है जिसको आप ध्यान में रखते हो तो आप एकदम इजीली ग्रैंड मास्टर के लिए पुश कर सकते हो और आप कम से कम टाइम में ग्रैंड मास्टर पे जा सकते हो। तो चलो गाइस आज की वीडियो में इतना ही। और गाइस जो मैंने आज की वीडियो में टिप्स एंड ट्रिक्स बताया, जो स्ट्रेटेजी बताया और जो बात बताया, अगर आपको अच्छी लगी तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहले जल्दी से सब्सक्राइब कर देना। तो चलो गाइस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।